Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी ठीक होंगे। तो पीछे थोड़े पटाखों की आवाज़ आ रही है, तो दिवाली आने वाली है इसलिए पटाखों की आवाज़ आ रही है। गली में होते हैं बच्चे जो सभी इस टाइम पे पटाखे बजाना शुरू कर देते हैं। तो ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। मेरा एक छोटा सा बुटीक है हिसार शहर में, हिसार हरियाणा में, सभी जानते ही होंगे। तो थोड़ा करवा चौथ का सीज़न है और मैं एक ऑर्गेन्जा सूट की कटिंग करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले शेयर करती हूँ मैं अपने आपके साथ अपना एक्सपीरियंस। तो मैं लगभग 24 साल हो गए मुझे काम करते हुए, पर मेरा बुटीक मैंने ओपन जो किया है वो है 2015 में। काम मैं सन 98 से कर रही हूँ। मैं बहुत छोटी सी थी तब से मैंने काम करना शुरू कर दिया। पर मुझे किसी ने सजेस्ट किया कि दीदी आपका बुटीक होना चाहिए, तो मैंने राजगुरु मार्केट में अपना एक बुटीक किया। तो उसी के चलते ही थोड़ा सा मैंने बीच में थोड़ा सा अपना शॉप जो है वो ड्रॉप कर दी थी, कोई फैमिली रीज़न की वजह से। तो और कुछ मैंने ऑपरेशन भी करवाया था पथरी का, ठीक है। तो मेरे पित्ते में पथरी थी, इसलिए मैंने उसका ऑपरेशन करवाया था। थोड़ा रेस्ट था, उसके बाद अब मैंने सोचा कि अभी दोबारा से क्यों ना काम शुरू किया जाए। और थोड़ा मैं घर पे ही काम शुरू कर रही हूँ, अभी शॉप पे जाना मैंने शुरू नहीं किया। तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी यूट्यूब पर। तो मैंने एक चैनल बनाया है ड्रेस ट्यूटोरियल के नाम से, जिसमें आपको मैं हर तरह की कटिंग और स्टिचिंग दोनों ही बताऊंगी। तो I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आ रही होगी। तो मैं आज ये जो कटिंग कर रही हूँ ऑर्गेन्जा सूट की है, और ये थोड़ा हैवी कढ़ाई की है, बहुत ज़्यादा हैवी है। देख सकते हैं आप कि नेक वर्क है। तो इसके अकॉर्डिंग मैं इसको पहले सेट कर रही हूँ और पिन लगा लगा कर, ताकि कहीं से भी ये कढ़ाई कानी ना हो। और लेंथ के अकॉर्डिंग भी मुझे देखना पड़ेगा कि सही आ रहा है या नहीं आ रहा। तो मैं शेयर करती हूँ। सॉरी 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 सॉरी, कपड़ा आ गया ऊपर। तो मैं इसकी कटिंग करने जा रही हूँ। ऑर्गेन्जा कपड़ा है, बहुत ही टफ होता है कटिंग करने में, मेरे को तकरीबन बहुत टाइम लग जाता है। मैं बहुत ध्यान से कटिंग करती हूँ कि इसका कुछ भी इधर से उधर ना हो जाए। तो मैं पहले सारा इसको हाफ एंड हाफ में एक धागा करके पहले इसको ऑल पिन से सेट करूँगी। मुझे एक ऑल पिन लग भी गई, देख सकते हैं आप, मुझे एक ऑल पिन लग गई और ये मेरे थोड़ा सा ब्लड आ गया और इसको मैं निकालना चाहूँगी। अगर ये नहीं निकलेगा तो मुझे चरमाहट होती रहेगी।
तो मैंने निकाल दिया। तो इसको मैंने ऑल पिन लगा लगा कर पूरा सेट कर लिया। इसको मैंने हाफ एंड हाफ में पूरा इसको सेट कर लिया। अब मैं इसके ऊपर इजीली इस पर मार्क कर सकती हूँ, ये कहीं भी नहीं हिलेगी। ये मेरा छोटा सा बुटीक है, ये मेरा कटिंग टेबल है, देख सकते हैं आप। और बीच में कुछ ऐसा हुआ कि मुझे अपना बुटीक ड्रॉप करना पड़ा था, कुछ फैमिली रीज़न की वजह से, कुछ मेरी हेल्थ इशू की वजह से, तो मुझे अपना बुटीक लीव करना पड़ा। बट मेरे जो कस्टमर हैं रूटीन में, उन्होंने कहा कि दीदी अब बहुत टाइम हो गया, 7 से 8 महीने हो गए, आपने बहुत रेस्ट कर लिया, तो अब हमारा काम शुरू कर दीजिए प्लीज़, क्योंकि हम कहीं और जाते हैं तो हमें सेटिंग नहीं आता, क्योंकि आपके हाथ का हमारा बैठ गया है तो हमें कहीं और भी मज़ा नहीं आ रहा, इसलिए मुझे दोबारा अपना थोड़ा थोड़ा लिटिल लिटिल सा काम शुरू करना पड़ा। तो चलिए चलते हैं आगे, थोड़ा सा मैं अपना सेटिंग कर लूँ, थोड़ा कटिंग कर लूँ, और कटिंग की वीडियो मैं आपको बीच बीच में दिखाती रहूँगी। तो ये आप देख सकते हैं रेड कलर का सूट है जिसके ऊपर मैंने मार्किंग कर ली है। और सबसे पहले मैंने इसको ऑल पिन से पहले ही सेट करके रखा हुआ था। नेक पे भी मैंने ऑल पिन लगाई है, कढ़ाई इधर से उधर ना सके बिल्कुल भी। और उसी प्रकार जो नेक लाइन का था मैंने पहले से ही ऑल पिन लगा के रखी है। तो इसकी लेंथ जो हमारी बनी है पूरी, तो ये नेक डीप हो जाता पूरी लेते तो हम, तो वो जो नेक हमने लिया वो 6.5 लिया, तो 6.5 के अकॉर्डिंग मैंने 7 इंच पे निशान लगा लिया। इसकी पूरी लेंथ है 43, तो 40 ये मैंने थोड़ा थोड़ा सा अपने प्रोजेक्ट रख रखे हैं ताकि ये कपड़ा उड़े नहीं। तो तीरा लिया है मैंने 6 इंच, ये थोड़ा सा आगे से मैं इसको सील दूँगी ताकि इसका चौड़ाई जो है वो कम हो जाए। तो मैं तीरा लिया है 6, कंधे की लंबाई भी लिया 6.5, और इसका बस साइड था 21, तो ये मैंने ले लिया 10.5। और यहाँ से मैंने कमर का निशान लगाया 7.5 पे, और यहीं से हिप का निशान लगाया है 15 पे। तो मुझे कमर की फिटिंग थी 17.5, तो एक लगभग 17.5 7.75 थी, तो ये मैंने 8.75 पे निशान लगाया हुआ है। तो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया तो हम बाद में एडजस्ट कर लेंगे। और हिप इसकी है तैयार 22.5, मतलब कि टोटल में 45 इंच की हिप है, तो मैंने ये 11.5 पे 11.25 पे ये पूरा निशान लगाया है।
और जब इसे लेंगे तो 22.5 आ जाएगा। और मैंने इसका मार्जिन ले लिया है 1.5 से 1.75, तो तकरीबन यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये पूरा हो गया 13 इंच। तो मैंने ये पूरा 13 इंच ले लिया, इसी के अकॉर्डिंग मैंने ये पूरा ही 13 इंच ले लिया। और इसको मैंने ऑर्गेन्जा है, बहुत ही खिसकने वाला कपड़ा होता है, तो मैंने इस पर पहले ही सभी थोड़ी छोटी छोटी जगह पे मैंने इसको ऑल पिन लगा लिया ताकि बिल्कुल भी सरके नहीं, कटिंग करते हुए बिल्कुल भी सरके नहीं। यही के यही अपोजिट उठा करके मैं इसका बैक कटिंग करूँगी। तो चलिए पहले इसको मैं कट करके आपको दिखाती हूँ। तो ये मेरा हिस्सा कटिंग हो चुका है। जो मैंने हिस्सा कटिंग किया वो बिल्कुल भी नहीं सरका, और जो दूसरा है वो हवा की वजह से बिल्कुल ही सरक सरक के इधर हो गया। इसलिए मैं पहले सबसे पहले इसको ऑल पिन से सेट कर लेती हूँ। और मैं इसको कैसे मर्जी हिला सकती हूँ तो ये कहीं भी नहीं सरकेगा। अब मैं दूसरा हिस्सा इसके ऊपर सेट करने जा रही हूँ, तो चले चलते हैं। पहले मैं सेट कर लूँ फिर मैं आपको दिखाऊँगी। तो मैंने बैक हिस्सा भी इसके ऊपर रख के इसको ऑल पिन लगा लिया है। जैसे जैसे ऑल पिन लगी हुई थी मैंने इसको इकट्ठा करके वैसे ही ऑल पिन लगा लिया ताकि हिले नहीं। अब ये कहीं से नहीं हिलेगा। और इसकी मैं इसको कटिंग कर लेती हूँ। मैंने इस तरफ से भी ऑल पिन लगा ली और ऐसे ही मैंने उस प्रकार उस तरफ से भी ऑल पिन लगा दी। थोड़ा शोर है, माफ़ कीजिएगा क्योंकि मैं मार्केट में रहती हूँ तो थोड़ा सा इस टाइम ट्रैफिक आना जाना रहता है, इसलिए शोर है। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ। तो चलिए मैं इसको पहले कट कर लेती हूँ। तो ये मैंने बैक हिस्सा भी कटिंग कर लिया है। अब मैं इसकी ऑल पिन तब तक नहीं हटाऊंगी जब तक मैं इसका अस्तर कटिंग नहीं कर लेती। तो इसको ही मैं उसके ऊपर रख करके कटिंग करूँगी। थोड़ा सा एक्स्ट्रा मार्जिन रखूँगी अस्तर का ताकि वो अच्छे से फिट हो जाए इसमें। और चलो चलते हैं। पहले अब मैं इसका फ्रंट के हिस्से की मैं इस कटिंग का निशान लगाना चाहती हूँ ताकि मैं इसको पहले ही कट कर लूँ, क्योंकि कई बार बाद में भूल जाते हैं तो कारीगर को देते हैं हम सिलने के लिए, तो वो सोचते हैं कि उन्होंने कर रखी होगी तो हम ना करें। तो ऐसा नहीं है कि मैं पहले करके देती हूँ। तो अब मैंने इसको अस्तर के ऊपर से बिछा लिया है। ब्लर क्यों आ रहा है ये, तो मैंने इसको अस्तर के ऊपर सेट कर दिया। बट इस तरफ से मैंने थोड़ा थोड़ा अस्तर को बाहर निकाला है ताकि ये श्रिंक हो तो ये बाद में अपने आप जगह ले ले। वैसे तो ये मैंने अस्तर को धो के लगाया है, बट फिर भी कई बार श्रिंक हो जाता है बाद में भी, तो हमारी कस्टमर के साथ कोई शिकायत ना रहे इसके लिए हम इसको पहले ही थोड़ा सा एक्स्ट्रा में रख देते हैं। तो इसको मैंने एक्स्ट्रा में रख दिया, तो इसको मैं अब कट कर लेती हूँ।
अस्तर निकलने के बाद अब मैं इसकी सारी ऑल पिन निकाल देती हूँ, क्योंकि अब ये मेरा पूरे तरीके से ये कटिंग हो चुका है। तो अब मैं इसकी सारी ऑल पिन निकाल दूँगी। तो ये हमारी स्लीव्स का कपड़ा है जिसका एक पैटर्न यहाँ और इसी के बराबर में यहाँ दिया होता है। तो मैं इसकी लंबाई के अकॉर्डिंग पहले इन दोनों कपड़ों को कट कर लेती हूँ ताकि इक्वल में सेट हो जाए, क्योंकि यहाँ से मेरी शर्ट कटी थी तो थोड़ी सी कमर की शेप यहाँ पे आ गई, तो मैं इसको सीधा करके बिल्कुल सीधा कर लेती हूँ। ये पूरा भी नहीं है तो इसमें हमारा जोड़ आएगा, तो मैं उसको आपको सेट करके दिखाती हूँ। तो अब मैंने बाजू की कटिंग का निशान लगा लिया है। ये पूरा नहीं था इसलिए यहाँ पे जोड़ आएगा। तो जोड़ को भी मैंने पहले ऑल पिन सेट कर ली। ये थोड़ा सा कपड़े पे दाग है तो मैंने कस्टमर को पहले ही बोल रखा है। तो मैंने ये एक्स्ट्रा मार्जिन लिया, ये बाद में फिनिशिंग कर दूँगी जब मेरा अस्तर पे ये फिट हो जाएगा। और ये मेरी बैक की कटिंग हो गई है और ये फ्रंट की कटिंग हो गई है, और बीच में से इसका जो जोड़ आया है मैं इसको खोल दूँगी। और इस पर हम इंटरलॉक नहीं करेंगे क्योंकि वो वाइट कलर का इंटरलॉक इस पर दिखाई देगा, तो इसको हम गुम सिलाई से ही तैयार करेंगे। तो चले चलती है इसकी कटिंग की। और तो अब मैंने बाजू की कटिंग का निशान लगा लिया है। ये पूरा नहीं था इसलिए यहाँ पे जोड़ आएगा। तो जोड़ को भी मैंने पहले ऑल पिन सेट कर ली। ये थोड़ा सा कपड़े पे दाग है तो मैंने कस्टमर को पहले ही बोल रखा है। तो मैंने ये एक्स्ट्रा मार्जिन लिया, ये बाद में फिनिशिंग कर दूँगी जब मेरा अस्तर पे ये फिट हो जाएगा। और ये मेरी बैक की कटिंग हो गई है और ये फ्रंट की कटिंग हो गई है, और बीच में से इसका जो जोड़ आया है मैं इसको खोल दूँगी। और इस पर हम इंटरलॉक नहीं करेंगे क्योंकि वो वाइट कलर का इंटरलॉक इस पर दिखाई देगा, तो इसको हम गुम सिलाई से ही तैयार करेंगे। तो चले चलती है इसकी कटिंग की। और तो हमने फाइनली एक शर्ट की, ऑर्गेन्जा शर्ट की कटिंग कर ली है। बाहर बहुत ही शोर आ रहा है तो मैं अपनी बात रिपीट कर रही हूँ कि मैंने फुल ऑर्गेन्जा शर्ट कटिंग कर ली है, बाजू और शर्ट। इसकी जो सलवार कटिंग है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। इसके सलवार के गोटे और बेल्ट में अस्तर जाएगा तो उसकी कटिंग भी मैं और स्टिचिंग भी बताऊंगी। तो ये मेरी फुल कटिंग हो गई है। तो ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग था मेरी बुटीक के अकॉर्डिंग, जिसमें मैंने आपको ऑर्गेन्जा शर्ट की कटिंग बताई है और नेक्स्ट वीडियो में आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी। और इसी प्रकार की अगली वीडियो में आपके लिए बहुत ही जल्द लेके आऊँगी। इसकी सलवार की कटिंग कैसे करेंगे हम इस ब्लॉग में मैं आपको वो भी बताऊंगी। इसकी सलवार के गोडे और बेल्ट में अस्तर जाएगा तो उसकी भी बताऊंगी। तो आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। कुछ भी पूछना हो तो कमेंट कीजिए। और इसी प्रकार की अगली वीडियो बहुत ही जल्द आएगी। Thank you, धन्यवाद, thanks, keep watching, thank you.